नमस्कार मैं हूँ आपके साथ जोती कनोजी और आप देख रहें ग्रीन लाइन नियूस आई रूख करते हैं खबर क्योंग हिंदू लड़का मुस्लिम लड़की कोचिंग में हुआ प्यार मगर परिवार में बढ़ गया तकरार घर से भाग गए दोनों आईए देखते हैं पूरी खबर तातारपूर थानाच्षेत में विभाकी निया से फरार हो रहे दो प्रेमी जोडे को पुलिस ने अपनी गिरफ्ट में ले लिया पुलिस्त की गिरख्त में आये प्रेमी जोडे में सबोर थाना छेत के खान कित्ता गाउनिवासी विरेंद कुमार के 22 वर्षी पुत्र शुबम कुमार हैं वही लड़की जिरो माईल थाना छेतर के फतेपुर गाउनिवासी महुम्मत अक्रम की 20 वर्षी पुत्री नन्ही कातून बताई जा रही वही मामले को लेकर दोनों प्रेमी जोडो का कहना है दोनों का प्रेम प्रसंग विगत दो वर्षों से एक स्थाने कंप्यूटर कोचिंग में शुरू हुआ जिसके बाद दोनों ने एक दूसरे किस्ता विवा करने का निर्ने लिया शुबम की माने तो दोनों अलग-अलग समुदाई से तालुकात रखते हैं जिसको लेकर उनकी माता पिता की इस विवा को लेकर रजमन नहीं है शुबम का याभी कहना है कि वे दोनों इससे पोर्व में भी घर से फरार हुए थे और जमशेत पोर के किसी मंदिर में विवार रचाया था जिसके लड़की के परिजनों ने उसे जबरदस्ती अपने पती शुबम से दूर कर दिया शुबम की माने तो उसकी पत्नी नन्ही खातून तीन महीने की गर्बवती थी जिसका गर्बपात परिजनों ने करा दिया शुबम का कहना है कि नन्ही खातून ने परिजनों का उसका विवा किसी अन्य जगहत तै कर दिया है जिसको लेकर वे दोनों को पुना भागनी की तैयारी कर रहे थे लेकिन नन्धी खातून के परिजनों ने प्रेमी जोडो इस्ताने पुलिस को सुपूर्द कर दिया है फिलार्ट पुलिस दोनों से पूछ ताज कर रही है ऐसे ही ख़बर से जुड़े रहने के लिए आप देखते रहें ये ग्रीन लाइन यूज राची ओक्सपोर्ट पब्लिक स्कूल का ब्रांच गर्वा शहर नरायन तो दंड़ा में खूला गया है प्रेनर्स्वी से क्लास सिक्स तक नावानकन प्रारम है जहां बच्चों के लिए डिजिटल वा एसी क्लास फूम हाई टेक कंप्यूटर लैब एवं बस की सुविधा उपलत है 9031474750 पर संपर करें